कोई अमेरिकी राष्ट्रपति इस तरह हिंदुस्तान नहीं आया जिस तरह donald trump आ रहे हैं। अहमदाबाद में रोड शो, फिर दुनिया के सबसे बड़े क्रिकेट स्टेडियम में समारोह। इतना ही नहीं, इस यात्रा में कई चीजें पहली बार होंगी। इस अहम यात्रा को लेकर सारे अपडेट्स और इससे जुड़ी हर बात हम आपको बताएंगे Quint Hindi पर ट्रंप ट्रैकर में। अमेरिकी राष्ट्रपति donald trump अपनी पत्नी मिलानिया ट्रंप के साथ आने वाली चौबीस पच्चीस फरवरी को दो दिन के लिए भारत दौरे पर आ रहे हैं। लेकिन इस बार अमेरिका के राष्ट्रपति का दौरा बाकी के दौरों से अलग है। इस बार प्रेसिडेंट ट्रंप की यात्रा दिल्ली से नहीं बल्कि गुजरात के अहमदाबाद से शुरू होगी। गुजरात के सी एम विजय रूपाणी ने बताया कि राष्ट्रपति ट्रंप वॉशिंगटन से चौबीस फरवरी को सीधे अहमदाबाद आएंगे। विजय रूपाणी ने हैशटैग namaste trump के साथ एक वीडियो भी शेयर किया है। सी एम विजय रूपाणी ने बताया कि ट्रंप के लिए namaste trump कार्यक्रम का आयोजन रखा गया है, जिसके लिए मोटेरा स्टेडियम में एक लाख से भी ज्यादा लोग मौजूद रहेंगे। ये कार्यक्रम गुजरात के लिए ऐतिहासिक साबित होगा। इससे पहले ट्रंप ने खुद बताया था कि पी एम मोदी ने उनसे कहा है कि एयरपोर्ट से अहमदाबाद के न्यू मोटेरा स्टेडियम तक पचास से सत्तर लाख लोग स्वागत के लिए रहेंगे। मतलब साफ है कि अमेरिका के टेक्सास में पी एम मोदी के स्वागत में जिस तरह से हाउडी मोदी कार्यक्रम हुआ था, उसी तर्ज पर अब ट्रंप के स्वागत में अहमदाबाद के मोटेरा स्टेडियम में लाव लश्कर के साथ भव्य कार्यक्रम आयोजित किया जाएगा। ट्रंप के दौरे से हफ्ते भर पहले ही अमेरिकी एयरफोर्स का एक विमान हरकुलस अहमदाबाद पहुंच चुका है। इस विमान में अमेरिकी सीक्रेट सर्विस के दो सौ एजेंट्स आए हैं। ट्रंप की सिक्योरिटी में लगने वाले कुछ स्पेशल इक्विपमेंट भी इसमें साथ लाए गए हैं। पूरे दौरे में सुरक्षा व्यवस्था एकदम चुस्त दुरुस्त रहने वाली है। अहमदाबाद के जिस मोटेरा स्टेडियम में namaste trump प्रोग्राम होने वाला है, मीडिया रिपोर्ट्स में बताया गया है कि पूरा का पूरा स्टेडियम सी सी टी वी की निगरानी में होगा। वहां एन एस जी और अमेरिका के स्पेशल स्नाइपर्स भी तैनात होंगे। पूरे अहमदाबाद शहर में ड्रोन से निगरानी की जाएगी। namaste trump के पोस्टर्स के साथ उनका स्वागत किया जाएगा। इसके बाद वो पी एम मोदी के साथ रोड शो करेंगे और फिर साबरमती के गांधी आश्रम जाएंगे। इसके बाद दोनों नेता मोटेरा में नए नवेले क्रिकेट स्टेडियम का उद्घाटन करेंगे। वहां एक विशाल सभा को संबोधित करेंगे। पहले ऐसा अनुमान था कि इस कार्यक्रम का नाम होगा केम छो ट्रंप, लेकिन सी एम विजय रूपाणी ने खुद इसकी पुष्टि की है कि अब इसका नाम होगा namaste trump. अहमदाबाद के बाद शाम को ट्रंप आगरा जाएंगे और वहां अपनी पत्नी मिलानिया के साथ ताजमहल का दीदार करेंगे। बताया जा रहा है कि ट्रंप आगरा के खेरिया से ताजमहल तक पंद्रह किलोमीटर सड़क से जाएंगे। ट्रंप की सुरक्षा के लिए उत्तर प्रदेश के छह हज़ार पुलिसकर्मियों की तैनाती की योजना है। सूत्रों के मुताबिक अमेरिकी राष्ट्रपति की सुरक्षा में ए टी एस कमांडो सहित दस एस पी, अठारह ए एस पी, पचहत्तर डिप्टी एस पी, दो सौ इंस्पेक्टर, साढ़े तीन सौ दरोगा और चार हज़ार हवलदारों की तैनाती की जाएगी। इसके साथ ही अर्धसैनिक बलों की सोलह कंपनीज भी लगाई जाएंगी।
अपने दौरे के दूसरे दिन यानी पच्चीस फरवरी को ट्रंप देश के प्रमुख उद्योगपतियों से मुलाकात करेंगे। इस मुलाकात का मकसद दोनों देशों के बीच व्यापार संबंधों को मजबूती देना है। एक राउंड टेबल मीटिंग आयोजित की जाएगी जिसमें ट्रंप प्रमुख कंपनीज के सी ई ओज के साथ मुलाकात करेंगे। बैठक में मुकेश अंबानी, सुनील भारती मित्तल, एन चंद्रशेखरन, आनंद महिंद्रा, ए एम नाइक और किरण मजूमदार शॉ शामिल हो सकती हैं। आज के ट्रंप ट्रैकर में इतना ही। ट्रंप के भारत दौरे की हर छोटी बात से बड़ी बात तक, एनालिसिस से लेकर भारी डिप्लोमेसी तक सब कुछ समझाएंगे आसान भाषा में सिर्फ ट्रंप ट्रैकर में, जो रोजाना Quint Hindi के यूट्यूब चैनल पर आपको मिलेगा।